Welcome to my YouTube channel. आज के लेक्चर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। तो न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में हम बात करेंगे आई क्या होता है, आई के कितने पार्ट होते हैं और इनके कौन-कौन से फंक्शन होते हैं और साथ-साथ में जो है विज़न कैसे होता है, मैकेनिज्म ऑफ विज़न के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। Our paired eyes are located in socket of the skull called the orbit. हमारी जो पेयर ऑफ आई पाई जाती हैं, दो आँखें, हमारे पास जो पेयर ऑफ आई पाई जाती है ये सॉकेट ऑफ द स्कल में प्रेजेंट होता है, मतलब ऑर्बिट में प्रेजेंट होता है। A brief account of structure and function of the human eye is given in the following section. Part of the eyes, हमारी आईज के कौन-कौन से पार्ट होते हैं। The adult human being ball is nearly a spherical structure. मतलब हमारा जो आँख होता है, जैसे ये दो आँखें पाई जाती है तो दोनों आईज का जो शेप होता है वो कैसे होता है, स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है। The wall of eye ball is composed of three layer. हमारी जो आई बॉल होती है वो तीन लेयर से मिलकर बनी हुई होती है। The external layer is composed of dense connective tissue called the sclera. मतलब जो बाहर वाला लेयर होता है वो बहुत सारी कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर बना होता है जिसे स्क्लेरा कहते हैं। Anterior portion of this layer, और जो बीच वाला पार्ट होता है उसे कॉर्निया कहते हैं, और जो मिडिल लेयर होती है उसे कोरॉइड कहा जाता है। और इसी कोरॉइड में जो है बहुत सारे ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं और जिसकी वजह से हमारी आईज जो है ब्लूइश इन कलर की दिखाई देती है। The choroid layer is thin over the posterior two third of eye ball but it become thick in the anterior part to form a ciliary body. मतलब जो हमारी कोरॉइड लेयर होती है ये तीन से चार लेयर से मिलकर बनी हुई होती है आई बॉल की, और साथ साथ में इसका जो एंटीरियर पार्ट होता है, ये यहाँ पे जो एंटीरियर अंदर वाला पार्ट होता है जो कि बिल्कुल रेडिश दिखाई देता है उसे सिलरी बॉडी कहा जाता है। और ये जो फ्रंट पोर्शन होता है इसे कॉर्निया कहते हैं। और यहाँ पे एक्वस चैम्बर होता है, इसी एक्वस चैम्बर के अंदर एक्वस ह्यूमर, जैसे हमारी आईज हमेशा वाटरी लगती है, असल था पानी है आंखों में, तो दो प्रकार की ह्यूमर होते हैं, एक विट्रस होता है, एक जो है एक्वस होता है। दोनों की मतलब वाटर फिल्ड होते हैं, जिसकी वजह से हमारी आईज जो है वाटर कलर मतलब वाटरी रखती है बिल्कुल। और इसी सिलरी बॉडी के ऊपर जो है क्या पाया जाता है, आइरिस प्रेजेंट होता है जो कि बिल्कुल मसल की तरह दिखाई देता है, जो कि वो भी रेड कलर के होता है। और ये क्या होता है, हमारा रेटिना है। और यहाँ पे स्क्लेरा प्रेजेंट होता है। स्क्लेरा कैसी लेयर होती है, ये आउटर लेयर होती है, डेंस कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर बनी हुई होती है। ये क्या है, कोरॉइड। कोरॉइड कैसी लेयर होती है, मिडिल लेयर होती है। यहाँ पे ऑप्टिक नर्व्स, मतलब हमारी आँख के जो साइड में बिल्कुल बिल्कुल कॉर्नर पोर्शन होता है, वहाँ पे क्या होता है, बहुत सारी नर्व्स प्रेजेंट होती हैं। और जहाँ पे जो कॉर्नर पोर्शन होता है जहाँ पे बहुत सारी नर्व्स पाई जाती हैं, वहीं पे एक जगह और होती है जिसे ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। ये ऐसी जगह होती है जहाँ पे कोई भी चीज़ हमें बिल्कुल दिखाई नहीं देती है। और ये क्या है, हमारी आइज़ में साइड में क्या होता है, बिल्कुल येलो पिगमेंट प्रेजेंट होता है, जिसे क्या बोलते हैं, फोबिया।
Itself continue forward to form a pigment and the opaque structure called the iris. और हमारे बॉडी में मतलब हमारी आँख जो होती है वहाँ पे एक pigment opaque like structure present होता है जिसे आइरिस कहते हैं। Iris which is a which is the visual coloured portion of the eyes, जो हमारी आई का कलर्ड पोर्शन होता है। The eye ball contain a transparent crystalline lens. हमारी जो आई बॉल होती है वहाँ पे क्या होता है, ट्रांसपेरेंट क्रिस्टलाइन लेंस प्रेजेंट होता है और वो जो है सिलरी बॉडी के लिगामेंट से, मतलब ये जो लेंस होता है आँख में, जो लेंस होता है जिसे हमें दिखाई देता है वो ट्रांसपेरेंट होता है। ये सिलरी बॉडी से क्या होता है, उसके लिगामेंट से अटैच होता है। In front of eye lens the apparatus surrounded by the iris is called the pupil. और हमारे जो यहाँ पे लेंस होती है वहीं पे जो है एक और पार्ट प्रेजेंट होता है जिसे हम प्यूपिल बोलते हैं। जो प्यूपिल का डायमीटर होता है वो आइरिस के मतलब कितनी जगह लिया है आइरिस उस पर डिपेंड करता है कि उस पर डिपेंड करेगा हाँ ये कितना इसका इसकी डायमीटर कितनी होगी प्यूपिल की। अब हमारी आइज़ का जो इनर लेयर होता है उसे रेटिना बोलते हैं। इसके पास three layer of neural cell पाई जाती हैं, आउटर इनर से लेकर आउटर तक, ganglion cell, bipolar cell, photoreceptor cell. There are two type of photoreceptor cell. दो प्रकार की फोटो रिसेप्टर सेल होती है। फोटो रिसेप्टर सेल का क्या मतलब होता है, जैसे हम जो चीज़ देख पाते हैं, हम किसी चीज़ को देखते हैं फिर हमारा ब्रेन उसे आइडेंटिफाई करके बताता है कि हमने देखा किस चीज़ को है। तो आइज़ में क्या होता है, फोटो रिसेप्टर जो कि लाइट रिसेप्टर, मतलब फोटो का मतलब क्या होता है, लाइट रिसेप्टर मतलब जो किसी चीज़ को डिटेक्ट करता हो। तो लाइट रिसेप्टर पाया जाता है जो क्या करता है, इमेज को डिटेक्ट करता है और बताता है कि हमने देखा किस चीज़ को है। दो प्रकार के फोटो रिसेप्टर होते हैं, एक रॉड होता है, एक कोन्स होता है। अब उसके बाद, अ, these cell continue contain the light sensitive protein, मतलब ये जो रॉड और कोन्स होते हैं दोनों के पास लाइट सेंसिटिव प्रोटीन होता है जिसे फोटो पिगमेंट बोलते हैं। The day light vision and colour vision are function of cone. अब जो दिन में देखने का है या किसी की हम कलर चीज़ को देखते हैं उसमें हमारा कोन मदद करता है। बाकी रॉड रात, हम जैसे रात लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, आर से स्टार्ट होता है, रात हो गया आर ए। अब उसके बाद रॉड लिख रहे हैं तो रॉड आर ओ डी, तो ये भी आर से स्टार्ट हो रहा है, वो भी आर से स्टार्ट होगा। ऐसे हम याद कर सकते हैं अगर हम फंक्शन भूल, भूल गए कि रॉड और कोन्स का फंक्शन क्या होता है। तो रॉड का मतलब जो ये क्या करता है, रात में देखने में मदद करता है, और कोन्स जो होता है ये दिन में और साथ साथ में हम जब किसी भी कलर चीज़ को देखते हैं उसमें ये मदद करता है। The rod contain a purplish red protein होता है रॉड के पास, जिसे रोडॉप्सिन बोलते हैं या विजुअल पर्पल प्रोटीन बोल सकते हैं, जो कि विटामिन डी, विटामिन ए से डेरिवेटिव होता है। अभी बोला जाता है कि विटामिन ए की कोई भी चीज़ें प्रोडक्ट हमें यूज़ करना चाहिए, इससे क्या होता है हमारी आई की पावर इंक्रीज होती है, बढ़ती है। In the human eye there are three type of cones. दो प्र-, तीन प्रकार के कोन्स होते हैं। मतलब जो हमारा कोन्स होता है वो क्या करता है, कलर चीज़ को देखने में बहुत अच्छे से आइडेंटिफाई करता है कलर चीज़ों को। तो ये ज़्यादातर रेड, ग्रीन और ब्लू लाइट को बहुत अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाता है। मतलब रेड कलर को जैसे तभी तो कोई भी चीज़ होती है डेंजरस चीज़ें वो किससे मतलब इंडिकेट की जाती है, रेड से, या कोई भी वैसी चीज़ होती ग्रीन ब्लू, ये सब कलर कैसा होता है, बहुत ज़्यादा ब्राइट होता है और इसको हमारा आई जो है बहुत अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाता है, क्योंकि हमारा जो कोन रीजन होता है वो इन तीन कलर को बहुत अच्छे से डिफ्रेंशिएट कर पाता है। The sensation of different colour are produced by the various combination of these cone and their photopigment. When these cone are steam, मतलब ये जो कोन रीजन हम वाइट कलर को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, जब ये तीनों जो पिगमेंट होते हैं जिसको हमारा आई बहुत अच्छे से क्लियरली आइडेंटिफाई कर पाता है, ये आपस में एक दूसरे से क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं, तब जाके जो है वाइट कलर प्रोड्यूस होता है। द ऑप्टिक नर्व्स, हमारी आईज में बहुत सारी नर्व्स होती हैं अलग अलग कलर की। रेटिनल ब्लड वेसल्स, वहीं से ब्लड वेसल्स पास होता है। Photo receptor cell are present not present in the region, जहाँ पे फोटो रिसेप्टर सेल नहीं पाए तो उसे ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं, मतलब अंधा, वहाँ पे दिखाई नहीं देगा और वहाँ कोई इमेज बन भी रही है तो हमारा ब्रेन उसे आइडेंटिफाई नहीं कर पाता है। At the posterior pole of the eye lateral to the blind spot there is a yellowish pigment, जहाँ पे ब्लाइंड स्पॉट है वहीं पे उसके पोस्टीरियर रीजन में एक येलोइश पिगमेंट स्पॉट पाया जाता है, इसे मैकुला ल्यूटिया बोलते हैं और उसका जो सेंट्रल पिट होता है उसे फोबिया बोला जाता है। ये पिछली बार नीट के पेपर में पूछा गया था कि मैकुला ल्यूटिया क्या होता है, फोबिया के बारे में भी पूछा गया था। तो मैकुला ल्यूटिया क्या होता है, येलोइश पिगमेंट स्पॉट होते हैं, उसे हम कहते हैं मैकुला। और वहीं पे एक सेंट्रल पिट, मतलब जैसे जैसे ये स्पॉट होगा इसको क्या बोलेंगे हम, फोबिया बोलते हैं, उसी को हम क्या बोल बोलते हैं, फोबिया बोलते हैं। The fovea is a thin outer portion of the retina. Fovea कैसा होता है, थिन आउटर पोर्शन होता है हमारे रेटिना का। ओनली द कोन्स आर, ये फोबिया एक ऐसा रीजन होता है जहाँ पे कोन्स जो है बहुत ज़्यादा डेंसली पैक्ड होते हैं। मतलब जब वहाँ पे कोन्स बहुत ज़्यादा डेंसली पैक्ड है, इसका मतलब जो है हम अगर वहाँ से कोई भी चीज़ आइडेंटिफाई करते देखते हैं तो वहाँ पे अगर किसी इमेज, कोई इमेज बन रही तो वो इमेज हम भूलते नहीं हैं। मतलब उसको हमारी जो आइज़ है उसने उसको क्या कर लिया, बहुत अच्छे से स्टोर कर लिया। तो फोबिया पूछा जाता पेपर में कि कोन्स का ऐसा कौन सा रीज़न होता है, या बोल सकते हैं फोबिया क्या होता है। फोबिया एक ऐसा रीज़न होता है रेटिना का एक ऐसा पार्ट होता है जहाँ पे कोन्स जो है बहुत ज़्यादा डेंसली पैक्ड होते हैं। तो ऐसा पूछा जाता है, पूछ सकते हैं कोन्स कहाँ पे बहुत ज़्यादा डेंसली पैक्ड होते हैं, तो फोबिया में होते हैं। जहाँ पे अगर कोई इमेज बन रही है तो वो इमेज परमानेंट के लिए हमारे ब्रेन में स्टोर हो जाती है, क्योंकि हम देखते तो हम आँख से हैं, बट उसको आइडेंटिफाई करके बताता कौन है, हमारा ब्रेन बताता है। द स्पेस बिटवीन, अब कॉर्निया और लेंस के बीच में जो जगह पाई जाती है जहाँ पे पानी भरा भरा रहता है, क्योंकि हमारी आईज हमेशा वाटरी लगती है, उसे हम कहते हैं एक्वस चैम्बर बोलते हैं। इसी एक्वस चैम्बर के अंदर वाटरी फ्लूइड होता है जिसे हम एक्वस ह्यूमर बोलते हैं। और स्पेस बिटवीन लेंस और रेटिना के बीच की जो जगह होती है उसे विट्रस चैम्बर बोलते हैं। वहाँ पे भी जो है क्या फिल्ड रहता है, वहाँ पे भी ट्रांसपेरेंट जेल फिल्ड रहता है जिसे विट्रस ह्यूमर बोला जाता है, जिसकी वजह से हमारी आईज वाटरी लगती है। अब हम देखते हैं कैसे मैकेनिज्म कैसे होता है। अब जैसे light ray is visible wavelength Focus on the retina. अब लाइट हमारे रेटिना पे पड़ती है, जैसे ही लाइट रेटिना पे पड़ती है तो लाइट के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, हमारा कोन्स होता है। तो कोन्स क्या होगा, कॉर्निया रीजन और जो हमारी बॉडी का जो कोन्स पार्ट है, रॉड और कोन्स, ये दोनों एक्टिवेट होंगे। मतलब कॉर्निया और लेंस आगे ही पाया जा रहा है, ये दोनों के अंदर एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा, जिसकी वजह से ये कॉर्निया और लेंस दोनों ही एक्शन पोटेंशियल मतलब ये इम्पल्स जो है जनरेट करेंगे हमारे रॉड और कोन्स में। As the mention earlier the photosensitive compound, जिसे अभी हमने ऊपर पढ़ा था, इसे हम फोटो पिगमेंट बोलते हैं। हमारी आइज़ में दो प्रकार की प्रोटीन होती है, ऑप्सिन होता है, एक रेटिनल होता है। ये दोनों प्रोटीन क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होती है देखने के लिए। जब हम किसी भी विटामिन ए के सब्सटेंस को यूज़ करते हैं तो ये दोनों प्रोटीन की पावर क्या होती है, बढ़ जाती है, जिसकी वजह से हमारी आइज़ में वीकनेस नहीं आती है। Light induce the dissolution of the retinal from the opsin and and resulting the change in structure. अब जैसे ही लाइट पड़ता है तो प्रोटीन क्या होता है, इस प्रोटीन के प्रोटीन, ये जो दोनों प्रोटीन है, दोनों प्रोटीन में क्या होता है, कुछ चेंजेस क्रिएट होते हैं इनके स्ट्रक्चर में, जिसकी वजह से मतलब ये परबिलिटी को बढ़ाता है, मतलब देखने की कैपेसिटी को इंक्रीज कर रहा, मतलब पता चला हाँ हमारी आइस आइडेंटिफाई कर रही है कि हमने देखा किस चीज़ को है। As a result potential difference and generated in the photoreceptor cell, this produce a signal that generate action potential in the ganglion cell through the bipolar cell. These action potential are transmitted by the optic nerve to the visual cortex. अब हमारे ब्रेन में अब जो मतलब आ, क्या हुआ, यहाँ पे एक्शन हुआ, अब उसके बाद मैसेज किसके पास जाएगा, जो अभी हमने पढ़ा था कि जहाँ पे ब्लाइंड स्पॉट था वहाँ पे क्या प्रेजेंट था, बहुत सारी ऑप्टिक नर्व्स प्रेजेंट होती हैं। तो ये ऑप्टिक नर्व्स क्या करेंगी, इनके अंदर एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा और ये ऑप्टिक नर्व्स मैसेज ले जाती हैं ब्रेन में। हमारे एक विजुअल कॉर्टेक्स रीजन होता है, विजुअल का मतलब देखना, तो विजुअल कॉर्टेक्स कहीं भी आए नाम, इसका मतलब जो है वो एक ऐसा रीजन है जहाँ पे वो किसी भी सब्सटेंस को आइडेंटिफाई करके बताता है कि हमने देखा किस चीज़ को। तो ब्रेन में जो विजुअल कॉर्टेक्स रीजन होता है ये बताता है कि हमने देखा किस चीज़ को है, कौन से सब्सटेंस को देखा है, वो उस सब्सटेंस को आइडेंटिफाई करके बताता है। अब विजुअल कॉर्टेक्स रीजन में मैसेज आता है, फिर उसके इम्पल्स जनरेट होगा, फिर वो एनालाइज करेगा और हमारा ब्रेन बताता है कि हमने देखा किस चीज़ को है। उसके बाद तब फिर मैसेज हमारी बॉडी तक पहुँच जाता है विद इन अ सेकेंड। बहुत कम समय लगता है मैसेज के ट्रांसमिशन में। तो हमने इस लेक्चर में किसके बारे में डिस्कस किया, mechanism of vision of the eyes के बारे में डिस्कस किया, आइज़ के फंक्शन और उनके पार्ट के बारे में और साथ साथ में उसके स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस किया। आने वाले लेक्चर में इस तरीके के और भी टॉपिक को हम क्लियर करेंगे। तो आज का लेक्चर यहीं तक, थैंक यू.